आईए दोस्तो आज हम आपको कले वाली कुर्टी की कटिंग बताएंगे और उसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है सबा 3 मीटर कपड़ा है बड़ी अरचका और ये हमारे पास नाप है 50 इंज लंबाई है ये हाप नाप है 22 इंज चैश्ट है 20 इंज कमर है हेपका नाप इसमें नहीं होता है 17 इंज बाजू है 11 इंज मोरी है 5 इंज बैक गला है और 6 इंज फ्रेंड गला है 15 इंज तीरा है तो इस नाप को हम रखने इस तरीके से सामने और ये देखिए किस तरीके से हम इसकी cutting करेंगे इसको आप सीखने के लिए वीडियो को end तक देखें आप ये देखिए ये हमने इस पर प्रेस लगा रखी दी इस तरीके से तो ये हमने double करके ये कपड़ा हमने लिया है इसे और इसको हम इस तरीके से ये देखिए बिचाली आपने क्योंकि ये लॉंग कुर्तियां जो होती है इनके लिए जगा ज़्यादा चाहिए होती है तो कॉंटर पे कम आ जाती है इसलिए कॉंटर पे थोड़ी दिक्कत होती है इसको काटने में आप नीचे भी बैट के आराम से काट सकते हैं ये देखिए इस तरीके से इसको ये मिला के और प्रेस गरम ही है हमारी हलकी इसको हम ऐसे करके सेंटर बना देंगे ये देखिए सेंटर बनाने के बाद में ये देखिए ये लंबाई हमारी है ये दीछे यहां पर क्या बननीच है एक इंज हम इसमें दो इंज मार्जन ले लेते हैं ये बाबनीच है ये देखिए यहां पर और ये इस तरीके से हम यहां पर ये बाबनीच का ये निसान लगा लेंगे वो जो हमने नाब लिया था वो सूट से लिया था तो उसका सवा साथ पे मुड़ा था क्योंकि उसका तीरा जो है बड़ा कड़ हुआ था रेडिमेट था तो हम इसको सवा साथ से ही काटे कें क्योंकि गलावी डीप कम है वो साड़े चौदा इंज में इसकी कमर थी तो 15 इन पे हम ये निजान लगा लेंगे इस तरीके से और ये तीनों निजान हम इस तरीके से देखिए ये सीधे करेंगे ये देखिए क्योंकि पांच इंज कला है बैक से तो हम इसका तीरा ज़्यादा छोड़ा नहीं काट सकते क्योंकि सूट का हमने जो हमारे पास सूट का ही नाप था उसका हमने पंद्रा इंज नाप है तो हम इसका क्योंकि हमें लग रहागी बुजादा है तो हम फिर भी इसको चौदा इंज के गरी हो हम तीरा काटेंगे ही क्योंकि पंद्रा तो उनका था ही और ये तीन इंज इसका ब्रॉड इस तरीके से और यहां पे हम जो तक्ति का जो ये निसान है ये साड़े बारा इंज में इस तरीके से निसान लगाएंगे और लगाने के बाद में 22 इंज है तो 22 इंज का आदा जो हो गया 11 इंज ये चैस्ट का निसान हो गया देखिए और 20 इंच कमर है तो 20 इंच कमर का निसान तो इसका आदा निसान जो हो गया वो 10 इंच हो गया ये देखिए इस तरीके से और ये जो safe 40 है यहाँ पर हम safe 40 से ऐसे ये निसान लगाएंगे और ये वाला जो निसान है देखिए इस तरीके से थोड़ा सा डॉन आएगा ये देखिए इस तरीके से क्योंकि ये 7 इंच है और ये 7 इंच है इसलिए ये डॉन आएगा ये आएगा और इसको इस तरीके से ये देखिए ये गुलाई करेंगे और गुलाई करने के बाद में ये देखिए ये A-shape के कुर्टी भी है इस तरीके से ही कटती है वो छोटा अर्ज होता है ये इसका अर्ज ज्यादा है और इसको मैं कली भी किस तरीके से डालूँगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ ये देखिए ये इस तरीके से हम ये निसान लगाएंगे ये देखिए इस तरीके से और ये निसान लगाके ये वाला निसान हम ऐसे करके देखिए ये मिला लेंगे कमर पर और यहां पर हम ये गुलाई दे देगे ये देखिए ये वाला इस तरीके से ये निसान लगा के और इसकी हमें अभी गुलाई करनी है तो गुलाई करने के लिए देखिए यहां पे हम इंची टैप रखेंगे यह देखिए यह यहां से ऐसे करके पकड़ना इंची टैप को और यह बावन इंच ऐसे करके निसान लगा लेना है यह यह मैंने ये देखिए ये मैंने हलका हलका लगाई दिया है अब इसको मैं गाडा कर देता हूँ इस तरीके से ताके आपको अच्छी तरीके से इसका ये नजर आ जाए कि मैंने किस तरीके से ये निसान लगाया है ये निसान इसलिए लगाया है क्योंकि अगर इसके ये गुलाई आप देंगे यह देखिए यह आपके लिए नजर आता होगा तो अगर यह आप यह गुलाई नहीं करेंगे तो यह कोना जो है इसका गिरेगा क्योंकि हम कली वाला कुर्टा बना रहे हैं इसमें कली किस तरीके से डालेंगे भो भी मैं आपको बता हुआ अगर हां यह हम एसेप का बनाते इसको और यह कली वाला नहीं बनाते और छोटी अर्ज में बनाते तो हम इसको यह सीधा रखते तो क्योंकि उसमें यह डिजैन होता है कि कोना गिरता है तो यह देखिए इस तरीके से यह हम निसान लगाने के बाद में इसकी हम यहां से देखिए पहले यह यह हम कट करते हैं डौन करके मैंने नहीं लगाया तो निसान लगा सकते हैं और देखिए ये फ्रेंड को इस तरीगे से काड़ेंगे और यहां पे जो मार्जन लखना होता है margin का भी इस तरीके से अब ये back का निसान जो है इतना काड लिया अब back का निसान भी आप ये इस तरीके से लगा ले एक inच एश्टा करके और ये गुला ही कर दे क्योंकि इसमें जदा एश्टा नहीं करना है क्योंकि इसका तीरा बड़ा है यह देखिए यह इस तरीके से यह बैग भी कट जगी है हमारी अब हम जितना मारजन इसमें रखना चाते हैं उसी मारजन को लेके देखिए इस तरीके से यह यह काटने के बाद में यह जो गुलाई है इसको भी हम इस तरीके से देखें कॉंटर में जगा कम है तो ये काड़ने में थोड़ी दिक्कत हो रही है ये देखिए इस तरीके से ये गुलाई कर लेंगे देखिए अब मैं इसको हटा देता हूँ और ये जो कपड़ा है इसको भी देखिए मैं यह हटा देता हूँ, यह देखे, यह कटने के बाद में इसको कुछ इस तरीके से आएगा, अब हमें कली डालनी है, तो हम इसको ऊपर ऐसे करके खीज देंगे, क्योंकि कली हमें जो डालनी है, वो सिरब चोली से नीचे नीचे डालनी है, तो चोली का पीज जो है, इसको आप उपर भी ऐसे खिसका दिंगे तो कोई दिक्कत नहीं है देखिए इसका घेरा कितना रहा है पहले मैं यह दिखा दूँ फिर इसमें कली कितनी डालेंगे देखिए 28 इंच है तो 28 दूनी 56 इंच हो जाता है एक सेट से तो 100 इंच से उपर हो गया अब यह देखिए यह जो कमर है इस तरीके से आप यह निसान लगा लें जैसे 10 इंच आ रहा है तो 10 इंच का आप इसके जो 20 सेंटर बनाएंगे तो 37 इंच के करीब यह लगा लेंगे हम यहां से यह देखिए 37 इंच का 6 इंच हो गया और यह यह पोने 7 के करीब हो गया तो हम इस तरीके से एक आप सूत और निसान यह ऐसे करके लगा लेंगे और यहां पर जो है इसी हिसाब से ही यह हम 9 इंच का यह निसान लगा लेंगे इस तरीके से और यह जो सबा 3 इंच और 1 सूत का लगा था इसको हम ये 9 इंच वाले पे ऐसे करके ये देखिए यहाँ से निसाल लगाएंगे ये आप इसको और बढ़ा सकते हैं अगर बढ़ाना चाहें और कम करना चाहें तो कम भी कर लें ये देखिए ये जैसे 9 इंच हो गया और ये दबने के बाद में ये इधर 9 इंच हो जागा तो 9 दूनी अठारा ये हो गया और 9 दूनी अठारा ये हो गया तो अठारा का ये पल्डा आ जागा तो इसको हम यहां से देखिए इसके बीच में से ऐसे करके ये काट देते हैं इस तरीके थे यहां से काटेंगे ये और ये एक इंच नीचे काटेंगे ये जो हमारी ये इसकी निसान आ रहा है कमर का और ये देखिए इसको कली को हम इस तरीके थे करेंगे और ये वाला यहां पर करेंगे अब इसमें हम ये जो हमारी सैट से जो कपड़ा ये बचा था ये हमारा किसी काम का बैसे है नहीं तो हम इसमें से ही चार कनिया निकालेंगे देखिए ये इस तरीके से ये पकड़ेंगे इनको ये थोड़ी सी यहां से जो है इसकी चोड़ाई कम होगी ये ज़्यादा घेरा करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो कपड़ा है हमारा बेकार चला जाता है देखिए इस तरीके से हम इसको निकाल लेंगे एक इंच ये देखिए और इसको ऐसे करके हम ये देखिए ये गुलाई करेंगे ये देखिए ये कर लिए हमने गुलाई गुलाई करने के बाद में जो हमारा ये है कपड़ा ये देखिए ये सारी कलियां बरावर करके इस तरीके से जो छोटी बड़ी है इनको इस तरीके से बरावर कर लेंगे ये नीचे वाली ज्यादा छोटी आ रही है इदर से है ये देखिए इसको ऐसे करके उठा ले और ये देखिए ये बरावर आ बाद में ये जो कोना है इस कोने से जो ये एश्टा जो आ रहा है ये इसको सब ऐसे निसाल लगा के ये काड़ देंगे ये देखे इस तरीके से ये देखे इस तरीके से ये कट जाएगा और ये इसके बीच में ऐसे करके यहाँ पर सैट हो जाएगा तो ये देखे फिर इसका गेरा कितना आजाएगा ये गेरा आपका आजाएगा एक सैट से 40 इंज के करीब तयार हो जाएगा ये 45 इंज तो 45 के हिसाब से ये 4 पल्ले हैं तो 4 मीटर का गेरा आपका इस तरीके से तयार हो जाएगा ये देखे और जैसे नॉर्मल बाजू काड़ते हैं मैं उस तरीके से बाजू काड़ लूँग और वीडियो आपको कैसी लगी लाइक करें सेर करें और सस्क्राइब करना ना भूले और कमेंट में जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी और आप आप लोग क्या चाते हैं जो हम आपको सिखाएं तो उसमें कमेंट में आप लिखें ताकि हम आपके कमेंट पढ़के और उसके कुछ काम करें ठैंक यू फॉर वाचिंग